हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं ICICI Prudential retirement fund pure equity plan direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आपको आगे क्या रिटर्न देखने को मिल सकता था। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें ICICI prudential retirement fund pure equity plan direct growth के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप क्या करेंगे। बात करते हैं ICICI prudential retirement fund pure equity plan direct growth. ये एक सोलियन, सॉल्यूशन ओरिएंटेड कैटेगरी के अंदर आता है, रिटायरमेंट म्यूचुअल फंड है और ये मॉडरेट हाई रिस्क है। इसमें जो लॉक इन पीरियड है वो पाँच साल का लॉक इन पीरियड है। एक साल के रिटर्न की बात करते हैं तो एक साल में रिटर्न दिया है चौवन पॉइंट एक नौ परसेंट का। तीन साल के रिटर्न की बात करते हैं तो तीन साल में बत्तीस पॉइंट एक सात परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न की अगर बात करते हैं तो पाँच साल में पच्चीस पॉइंट पाँच सात परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो एनुअल रिटर्न है चौबीस पॉइंट नौ तीन परसेंट का। अब हम लोग एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है तैंतीस रुपया सोलह पैसा। रेटिंग की बात करते हैं तो ये five star rating mutual fund है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है आठ सौ इकहत्तर करोड़ का। अब बात करते हैं इसके रिटर्न कैलकुलेटर के ऊपर में कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। इससे पहले अगर आपने अभी तक अपना INVESTMENT स्टार्ट नहीं किया और करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है, उससे सबसे पहले आप अकाउंट बनाइए। अकाउंट बनाने के बाद आप अपना INVESTMENT स्टार्ट कर सकते हैं। बात करते हैं अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता पचहत्तर हज़ार पैंतालीस रुपया, यानी कि एसआईपी के थ्रू एक साल में करीब आपको पच्चीस परसेंट के आसपास रिटर्न देखने को मिलता। तीन साल की बात करते हैं तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हज़ार, आपको मिलता दो लाख पंचानवे हज़ार दो सौ अंठानवे रुपया, यानी कि एसआईपी के थ्रू तीन साल में आपको चौंसठ परसेंट के आसपास रिटर्न देखने को मिलता। और बात करते हैं पाँच साल का, तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता छः लाख उनहत्तर हज़ार चार सौ बत्तीस रुपया, यानी कि एसआईपी के थ्रू पाँच साल में आपको करीब जो है एक सौ तेईस परसेंट के आसपास रिटर्न देखने को मिलता। अब बात करते हैं अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर एक बार में एक लाख रुपए का लमसम किए होते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख चौवन हज़ार एक सौ नब्बे रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख तीस हज़ार आठ सौ सतासी रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया तीन लाख बारह हज़ार एक सौ अंठानवे रुपया होता।
होल्डिंग की अगर बात करते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 79 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप 10 स्टॉक और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करते हैं तो पहला नाम आता है Bharti Airtel limited communication, Ambuja cement limited construction, DLF limited construction, UltraTech cement limited construction, Larsen and Toubro limited construction, BEML capital goods, Tech Mahindra limited technology, Inox wind limited capital goods, Maruti Suzuki India limited automobile, InterGlobe aviation limited service के क्षेत्र में है। अगर इसकी होल्डिंग एनालिसिस को हम लोग देखें तो इक्विटी पे है छियानवे पॉइंट पाँच परसेंट और कैश पे है तीन पॉइंट पाँच परसेंट। अगर इसकी इक्विटी सेक्टर एक लोकेशन देखें तो कंस्ट्रक्शन पे है इक्कीस पॉइंट एक, अदर्स पे पंद्रह पॉइंट सात, मेटल एंड माइनिंग बारह, कैपिटल गुड्स ग्यारह पॉइंट दो, फाइनेंशियल दस पॉइंट नौ, ऑटोमोबाइल दस पॉइंट तीन, सर्विस सात पॉइंट एक, कम्युनिकेशन छः पॉइंट सात और हेल्थ केयर पे है पाँच परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की अगर बात करते हैं तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो इकतीस पॉइंट चार नौ और पीबी रेशियो चार पॉइंट एक तीन। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर मिनिमम लमसम आपको पाँच हज़ार रुपये का करना होगा और अगर आप एस I P के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो एक सौ रुपया से आप एस I P अपना स्टार्ट कर सकते हैं। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें इस म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं icicici prudentialretirmentfund का जो फंड रिटर्न है एक साल में चौवन पॉइंट दो, तीन साल में बत्तीस पॉइंट दो, पाँच साल में पच्चीस पॉइंट छः और एनुअल है चौबीस पॉइंट नौ का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है यानी कि सॉल्यूशन ओरिएंटेड retirement fund का जो एवरेज रिटर्न एक साल में उनचालीस पॉइंट नौ होता है, तीन साल में उन्नीस पॉइंट दो है और पाँच साल में उन्नीस पॉइंट चार है। तो यहाँ से देखेंगे तो ये म्यूचुअल फंड हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज रिटर्न को बीट करके आपको ज़्यादा रिटर्न निकाल करके दिया है। तो अगर आप एक रिटायरमेंट म्यूचुअल फंड देख रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो फिर आप अपना एस I P या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे। अब हम लोग इनकी एक्सपेंस रेशियो के ऊपर बात करते हैं तो एक्सपेंस रेशियो है जीरो पॉइंट सात आठ परसेंट का, एग्जिट लोड नील है और लॉक इन पीरियड है पाँच साल, यानी पाँच साल के बाद आप अपना पैसा यहाँ से किसी भी टाइम निकाल सकते हैं बिना कोई चार्जेस के। और स्टम्प ड्यूटी की अगर बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. Tax implication की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर पंद्रह परसेंट का टैक्स लगेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में अगर आपका एक लाख प्लस का रिटर्न बनता है तब फिर आपको दस परसेंट का यहाँ पे टैक्स देना होगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी fund house and investment objects को। तो ICICI Prudential mutual fund total assist में इंडिया पे नंबर तीन पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है सात लाख इक्यासी हजार तीन सौ चौरानवे करोड़ का।
बात करते हैं ICICI Prudential retirement fund pure equity plan direct growth. ये एक solution oriented mutual fund scheme है जो कि लॉन्च किया गया है icici prudential mutual fund की तरफ से। मृणाल सिंह अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है सात लाख इक्यासी हजार तीन सौ चौरानवे करोड़ का और लेटेस्ट ने भी है तैंतीस रुपया सोलह पैसा। बात करते हैं ICICI Prudential retirement fund pure equity plan direct growth. ये एक moderate high risk mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम पाँच हज़ार रुपये का सेट किया गया है। इसके फंड बेंचमार्क की बात करते हैं तो इसका फंड बेंचमार्क है Nifty 500 total return index. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया icici prudential retirement fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।